नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है PRIYAM TUTORIALS की Current Affairs की सीरीज़ में। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे 16 मार्च 2024 के महत्वपूर्ण Current Affairs जो आपके तैयारी के लिए, जो आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। तो शुरू करते हैं पहली खबर से। तो इसको हम डेली 15 क्वेश्चंस के रूप में देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री ने किस राज्य में मिशन पाम ऑयल के तहत पहली ऑयल पाम प्रोसेसिंग मिल का उद्घाटन किया है? Recently Prime Minister of India inaugurated the first oil palm processing mill under Mission Palm Oil in which state? Arunachal Pradesh, Assam, Karnataka, Maharashtra. तो इनमें से जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए अरुणाचल प्रदेश। चलिए इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। प्राइम मिनिस्टर ने first palm oil processing mill का उद्घाटन किया है जो कि मिशन पाम ऑयल के तहत अरुणाचल प्रदेश में किया गया है। इस मिशन पाम ऑयल की जो लॉन्चिंग थी वो 2021 में की गई थी, जिसका कि एम है to boost the oil palm cultivation and crude palm oil production in the country. ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन था इसका आंसर है ऑप्शन ए अरुणाचल प्रदेश। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारत ने अपने पहले इंडोर एथलेटिक्स और जलीय केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया है? Recently where was the India's first indoor athletics and aquatic centre inaugurated? Options कुछ इस प्रकार हैं। Option A Bhubaneswar, option B Chennai, option C New Delhi, option D Jaipur. तो इसका आंसर है ऑप्शन ए भुवनेश्वर। इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देख लेते हैं। उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक जी, उन्होंने इंडिया के पहले इंडोर एथलेटिक्स और एक्वेटिक सेंटर का उद्घाटन किया है कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में, जो कि पूरी तरह से इंडोर डाइविंग सेंटर होगा। ये एक ट्रेनिंग हब की तरह काम करेगा for Odisha Reliance Foundation athletics high performance centre, जिसका कि एम होगा developing athletics world wide and nation wide. तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में भारत की नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड यानी कि एनआरएल ने किस देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है? Recently India's Numaligarh Refinery Limited inaugurated its first country first international office in which country? Options हैं बांग्लादेश, म्यांमार, भूटान और नेपाल। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए बांग्लादेश।
इंडिया की एनआरएल ने अपना पहला ओवरसीज़ ऑफिस खोला है ढाका बांग्लादेश में, और जिसका कि उद्घाटन किया है India high commissioner Pranay Verma ने। एनआरएल के एनआरएल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। एनआरएल के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं भास्कर ज्योति पुखन। ठीक है, अगला question, recently who among the following has been selected as the new chief election commissioner. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, पक्का अगले छः महीने में होने वाले एग्जाम्स में पूछा जाएगा। हाल ही में निम्नलिखित में से किसे नए चुनाव आयुक्त के रूप में चुना गया? Gyanesh Kumar and Sukhbir Singh Sandhu, Arun Goyal and Anup Chandra Pandey, Sukumar Sen and R K Trivedi, S V K Sundaram and S L Shakdher. तो इसका आंसर है option A, Gyanesh Kumar and Sukhbir Singh Sandhu. तो हुआ क्या है कि जो प्राइम मिनिस्टर की जो तीन मेंबर की सिलेक्शन पैनल था उसने दो लोगों को अपॉइंट किया है, एक है ज्ञानेश कुमार और दूसरे हैं सुखविंदर सिंह संधू। इनको अपॉइंट किया as new election commissioners in the election commission of India. Next question, what is the rank of India in the global human development index according to UNDP's latest report? UNDP की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक मानव विकास सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? फिर से एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको पता है इंडेक्स वगैरह के ऊपर काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये उनमें से एक क्वेश्चन होगा जो कि आने वाले पेपरों में लिखित हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाएगा। तो चार ऑप्शंस हैं, one thirty three, one thirty four, one forty five and one forty. इसका आंसर है ऑप्शन बी 134। आपको बता दें कि इंडिया की जो 2023-24 की ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में जो प्लेस है वो 134 है और वन थर्टी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को जारी करता है UNDP, United Nations Development Programme. इसकी शुरुआत 1990 में हुई थी और टू इसका जो एम होता है वो होता है कि जो भी लोग रह रहे हैं उनकी हेल्थ, Education और उनके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को एक्सेस करना। इस एचडीआई का जो इंडेक्स होता है यहाँ पर स्कोर जो है वो रेंज करता है जीरो से वन के बीच में, और वन का मतलब होता है बेस्ट और ज़ीरो का मतलब होता है worst. Next question, chairman and managing director of NCL यानी कि एनसीएल के नए अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं जगदीश अरोड़ा, बी साईराम, सुमन कुमार और देवी प्रसाद सतपथी। इसका करेक्ट आंसर है option B, B Sairam. B Sairam has been appointed as the new chairman and managing director of NCL. NCL की फुल फॉर्म होती है Northern Coalfields Limited Singrauli, is a जो कि क्या है कि एक पायनरी पायनियरिंग कोल कंपनी है।
with its ten highly mechanised mines in Singrauli and Sonbhadra. आपको पता होगा सिंगरौली एमपी में है और सोनभद्र यूपी में है। तो एक बहुत ही बड़ी कोल बेस्ड कंपनी है जिसके कि न्यू न्यू चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर बी साईराम को चुना गया है। अगला क्वेश्चन, इंडिया और किस संस्था के बीच में फिनटेक इकोसिस्टम डेवलपमेंट के लिए 23 मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए गए हैं? भारत और किस संस्थान के बीच में ये हस्ताक्षर हुए हैं? India and dash have signed dollar twenty three million loan for fintech ecosystem development. Options हैं World Bank, Asian Development Bank, Asian Infrastructure Development Bank, European Investment Bank. इसका आंसर है option B, Asian Development Bank. India और एशियन डेवलपमेंट बैंक के बीच में 23 मिलियन डॉलर का लोन के लोन पर हस्ताक्षर हुए हैं for fintech ecosystem development. This project will establish an international fintech institute to strengthen fintech education, boost startup success rates and drive fintech research and innovation. मतलब इस प्रोजेक्ट के तहत एक अंतर्राष्ट्रीय फिनटेक संस्था, अंतर्राष्ट्रीय फिनटेक इंस्टीट्यूट संस्थान का एक एस्टेब्लिशमेंट किया जाएगा जो कि फिनटेक Education को मजबूत करने के लिए, स्टार्ट स्टार्टअप्स जो आते हैं उनकी सक्सेस रेट्स को बढ़ाने के लिए और फिनटेक रिसर्च एंड इनोवेशन को ड्राइव करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। तो जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है उसके ऑफिसर इंचार्ज हैं मिस्टर राजेश वासुदेवन। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, अगर आप स्पोर्ट्स के बारे में बात करेंगे तो ये क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। Which team has won the 2024 Ranji Trophy tournament? जानते होंगे क्रिकेट का टूर्नामेंट होता है, इंडिया का डोमेस्टिक टूर्नामेंट है। 2024 रणजी ट्रॉफी टूर्नामेंट में किस टीम ने जीता है? ऑप्शंस हैं मुंबई, Railways, दिल्ली, उत्तर प्रदेश। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए मुंबई। मुंबई ने 2024 रणजी ट्रॉफी टूर्नामेंट जीता है। ये मुंबई का बयालीसवां फोर्टी सेकेंड टाइटल है जिसमें उसने विदर्भ की टीम को 102 रन से हराया और ये मैच हुआ था फाइनल मैच वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में। बताते चलें कि 2015-16 के बाद से मुंबई ने कोई रणजी ट्रॉफी का टाइटल नहीं जीता था, तो 15-16 के बाद ये 8-9 साल के बाद ये पहला टाइटल उसको मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सादी मोहम्मद Who recently passed away at an age of 70 in Dhaka was a famous. Sadi Mohammad जिनका हाल ही में ढाका में 70 वर्ष की आयु में निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध डैश थे। तो he was a famous tabla artist, flute artist, magician या रविंद्र संगीत सिंगर। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, रविंद्र संगीत सिंगर। रविंद्र संगीत सिंगर सादी मोहम्मद का निधन हुआ है 70 साल की उम्र में ढाका में। सादी मोहम्मद ने अपनी बैचलर और मास्टर की डिग्री रविंद्र संगीत में विश्व भारती यूनिवर्सिटी जो इंडिया में है वहाँ से हासिल की थी। और सादी मोहम्मद किसके पुत्र हैं? एक liberation war martyr Salimullah and Jebunnesa Salimullah इनके पुत्र हैं। तो ये बेसिकली क्या थे? ये एक रविंद्र संगीत सिंगर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत important question, one of the most important question. The book Israel War Diary is written by. Israel War Diary पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? स्मृति ईरानी के द्वारा, देवेंद्र झाझरिया के द्वारा, विशाल पांडे, गुलाब चंद। इसका आंसर है ऑप्शन सी, विशाल पांडे। ये बुक जो इजराइल वॉर डायरी है इसको लिखा है विशाल पांडे ने। और बेसिकली इस बुक में इसराइल और हमास के बीच का जो वॉर चल रहा था उसके बारे में बताया गया। इस ये बुक की लैंग्वेज है हिंदी और ये विशाल पांडे की पहली बुक है। पहली बुक होने के बाद भी इसने बहुत नाम कमाया है बुक ने। World Consumer Rights Day celebrated every year on. विश्व उपभोक्ता दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? 16 मार्च, 14 मार्च, 15 मार्च, 13 मार्च। इसका आंसर है ऑप्शन सी, 15 मार्च। तो वर्ष वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे 15 मार्च को मनाया जाता है। पहली बार ये मनाया गया था सन 1983 में। Basically world consumer right day मनाने की जो प्रेरणा है वो कहाँ से मिली थी? इसकी प्रेरणा मिली थी जॉन एफ केनेडी ने सन 15 मार्च उन्नीस सौ बासठ को एक मैसेज यूएस कांग्रेस को भेजा, जहाँ पे उन्होंने ये फॉर्मली एड्रेस किया था कि कंज्यूमर जो हैं उनको क्या-क्या दिक्कतें होती हैं और हम कंज्यूमर्स को क्या-क्या राइट they सकते हैं। तो उसके बाद से फिर क्या हुआ, इस पर काफ़ी बार चर्चाएं हुई और 1983 में पहली बार वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे मनाया गया। Question number 12, dash to launch the first gaming incubator for the country. देश के लिए पहला गेमिंग इंक्यूबेटर लॉन्च कौन करेगा? Krafton India, Nintendo, Epic Games, Gameloft. तो इसका आंसर है Krafton India. Krafton India is going to launch first gaming incubator for the country. Krafton एक बहुत ही मेजर डेवलपमेंट कंपनी है वर्ल्ड की, जिसने अनाउंस किया है कि वो अपना पहला incubator for game development launch करने जा रहे हैं कॉन्सेप्ट स्टेज के थ्रू।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत भर में एफ एस एस ए आई, आपको पता होगा फूड सेफ्टी से रिलेटेड ये संस्थान है एफ एस एस ए आई, एक सर्टिफिकेशन प्रोवाइड करती है। भारत भर में एफ एस एस ए आई द्वारा ईट राइट कैंपस के रूप में प्रमाणित सबसे अधिक जेलें किस राज्य से हैं? The most number of jails certified as eat right campus by F S S A I across India are from which state? Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Bihar या पंजाब? आंसर है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। कुल मिलाकर पूरे भारत भर से 100 जेलों को सर्टिफाइड किया है, सर्टिफाइड किया गया है eat right campus by F S S A I. ये basically ministry of health and family welfare की तरफ से आया है और जो हाईएस्ट नंबर ऑफ जेल्स हैं वो सबसे ज़्यादा जेल जो है वो यूपी की हैं, उसके बाद पंजाब, फिर बिहार और फिर मध्य प्रदेश। अगला question, what is the rank of India in gender inequality index 2022? लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में भारत का स्थान क्या है? 135, 108, 122, 104। इसका आंसर है ऑप्शन बी 108। इंडिया की जो रैंक है वो 108 है। एक सौ तिरानवे कंट्रीज़ में से इंडिया का स्कोर था 0.437। ये हम बात कर रहे हैं जेंडर इनइक्वलिटी इंडेक्स 2022 की, जिसको रिलीज़ करता है UNDP, United Nations Development Programme. इस लिस्ट में टॉप पर है डेनमार्क, जिसके बाद Norway, then Switzerland, then Sweden और उसके बाद नीदरलैंड्स। ठीक है, और एक बात और बताते चलें, पिछले बार के कंपैरिजन में यानी कि 2021 के कंपैरिजन में भारत ने 14 रैंकिंग में 14 रैंक सुधार किए हैं अपनी। मतलब जो पिछली बार जो रैंक थी वो इंडिया की वो 108 प्लस 14 यानी कि 122 थी, और इस साल जो रैंक है 2022 में जो रैंक है वो है 108। तो कहीं ना कहीं चीज़ों में सुधार हो रहा है। Which state government has decided to give free seed kits to boost to boost millets production? किस राज्य सरकार ने बाजरा उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए मुफ्त बीज किट देने का निर्णय लिया है? ऑप्शंस हैं राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश। तो इसका आंसर होगा option A Rajasthan. Rajasthan government ने डिसाइड किया है कि वो free seeds of millets and coarse grains farmers को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, जिससे कि उनको ही मिलेट प्रोडक्शन यानी कि बाजरा उत्पादन में क्या होगा, एक बूस्ट मिलेगा, उसमें बढ़ोतरी होगी। तो government have decided to give free mini kits of maize seeds to 1.2 million farmers, pearl millet seeds to 8 lakh farmers, mustard seeds to 7 lakh farmers and moong seeds to 4 lakh farmers. तो ये हमारा कुल मिला के 15 क्वेश्चंस का जो एक क्लास थी वो ख़त्म हुई है। उम्मीद करते हैं आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। Thank you.